हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं neet 2020 की काउंसलिंग में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं जो कि आपको काउंसलिंग से पहले तैयार करके रख लेने चाहिए, जिससे कि आपको काउंसलिंग के दौरान परेशानियों का सामना न करना पड़े। तो बिना देर के मैं वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये रहे neet 2020 की काउंसलिंग में जो आपके लगने वाले इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं, जो कि आपको काउंसलिंग से पहले इन्हें तैयार करके रख लेना चाहिए। तो मैं यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप करके एक एक डॉक्यूमेंट के बारे में बता देता हूँ। आप इसे जल्द से जल्द बनवा लें, जिससे कि आपको काउंसलिंग के दौरान जो है दिक्कत ना हो। तो जो आपका सबसे फर्स्ट डॉक्यूमेंट है वो नीट का एडमिट कार्ड, यानी कि जो आपने एग्ज़ाम देने के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड किए थे, आपको उस एडमिट कार्ड को साथ में लेके जाना होगा। अगर आपके पास वो एडमिट कार्ड नहीं है, आपने सबमिट कर दिया था जहां एग्ज़ाम दिया था, तो आप जो है वेबसाइट पे चले जाएंगे, अभी लिंक एक्टिवेट है, वहाँ पे अपना रोल नंबर वगैरह, डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो भी मांगेगा डिटेल डाल के आप दोबारा से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और जो आपका दूसरा डॉक्यूमेंट है वो है नीट का स्कोर कार्ड या फिर रैंक कार्ड, आपको इसे भी अपने साथ में लेके जाना होगा। अगर हम तीसरे डॉक्यूमेंट की बात करें तो है नीट अप्लाई फॉर्म प्रिंट, यानी कि आपने नीट के लिए जो फॉर्म अप्लाई किया था ऑनलाइन फॉर्म, उसका प्रिंट आउट भी आपको अपने साथ में ले जाना होगा। और अगर हम अगले डॉक्यूमेंट की बात करें तो है पासपोर्ट साइज फ़ोटो, आपको अपनी जो है लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना होगा। वहाँ पे लगभग छः से दस कॉपी लगेगी, लेकिन आपको कम से कम तीस कॉपी साथ में ले जाना होगा, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। और मैं अब अगले डॉक्यूमेंट की बात कर लेता हूँ तो वो है टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट। देखो, कहीं कहीं मार्कशीट में सर्टिफिकेट भी होता है, दोनों एक में ही होता है, तो आपको जो है मार्कशीट ही ले जाना है। अगर आपकी मार्कशीट अलग है, सर्टिफिकेट अलग है, तो आपको मार्कशीट साथ में सर्टिफिकेट दोनों ले जाना होगा, टेंथ और ट्वेल्थ का। और अब हम अगले डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं तो वो है माइग्रेशन सर्टिफिकेट, जिसे प्रवास जो है प्रमाण पत्र बोलते हैं, तो आपको इसे भी अपने साथ में ले जाना होगा। और अब हम बात करते हैं अगले डॉक्यूमेंट के, तो वो है गैप सर्टिफिकेट। अगर आपने जो है गैप दे रखा है एक साल दो साल का, तो तीन साल का, तो आपको गैप सर्टिफिकेट भी बनवा के ले जाना होगा। और जो आप, आपका नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है वो डोमेस डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जिसे हम निवास प्रमाण पत्र बोलते हैं, तो आपको इसे थोड़ा पहले से बनवाना होगा, क्योंकि निवास प्रमाण पत्र, जात प्रमाण पत्र, इन डॉक्यूमेंट को बनवाने में कम से कम एक हफ्ते का टाइम लग जाता है, तो आप इसे जल्द से जल्द बनवा लें। और जो आपका नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है वो है कास्ट सर्टिफिकेट, अगर एप्लीकेबल है तो, जैसे एससी हो गया, एसटी हो गया, या फिर ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, आ, अगर आप इन कैटेगरियों से बिलोंग करते हैं तो आपको जो है कास्ट सर्टिफिकेट भी बनवा के ले जाना होगा। और अब हम बात कर लेते हैं अगले डॉक्यूमेंट की, तो वो है आपका एक आईडी प्रूफ। अब आईडी प्रूफ में आप कुछ भी ले जा सकते हैं, जैसे आधार कार्ड हो गया, और या फिर कोई भी आईडी, वोटर आईडी कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, तो आपके पास जो भी आईडी है, कहने का मतलब आप सभी आईडी को लेके चले जाएंगे, जिससे कि आपको वहाँ पे दिक्कत ना हो। तो कोई भी एक आईडी कार्ड आपको अपने साथ ले जाना लेकिन ज़रूरी है। तो ये रहे आपके neet 2020 की जो काउंसलिंग होने वाली है, आपके ये ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं जो कि सभी को इन चीज़ों को तैयार करके जल्द से जल्द जो है रख लेने हैं, जिससे काउंसलिंग के दौरान आपको प्रॉब्लम ना हो। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी हो, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। Thank you.